हर दिन होना चाहिए नारी के नाम क्योंकि बिना रुके करती है वो हर काम जी हाँ बिना रुके ही हर एक महिला काम करती रहती है तो चलिए आज हम बात करेंगे अंतरास्ट्रियम महिला दिवस की बिल्कुल आज अंतरास्ट्रियम महिला दिवस है और देशी नहीं विदेशों में भी महिलाओं का सम्मान आदर के साथ होता है और आज का दिन बहुत खास है आखिर क्या है आज की दिन की खासियत आखिर आज ही क्यों मनाया जाता है अंतरास्चियम महिला दिवस इन सभी सवालों के जवाबों के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट दुनिया भर में हर साल 8 मार्च का दिन अतरास्चियम महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है ये दिन खास तोर पर महिलाओं और उनसे जुड़े मुद्दों को समर्पित है हर साल इस खास दिन को एक थीम के साथ सेलिब्रेट किया जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दिन को मनाने की शुरुवात कैसी और कब हुई हर साल 8 मार्च को ही इस दिन को क्यों सेलिब्रेट किया जाता है अगर आप भी इन सवालों के जवाब से अंजान है तो चलिए आज हम आपको इसके जवाब देंगे महिला दिवस के इतिहास और इससे जुड़ी सभी ज़रूरी बाते आपको बताएंगे चलिए बात करते हैं महिला दिवस के इतिहास के बारे में महिला दिवस को मनाने के पीछे साल 1908 में नियोक में हुई एक रैली का अहम योगदान है जी हाँ दरसल इस साल नियोक में 12-15,000 महिलाओं ने एक रैली का आयोजुन किया था रैली करने वाली इन महिलाओं की मांग थी कि उनकी नोकरी के कुछ घंटे कम किये जाए और साथ ही उन्हें बेतन भी उनके काम के मताबिक दिया जाए इसके साथ ही इन लोगों की ये भी मांग थी कि उन्हें वोट देने का भी अधिकार मिले इस आंदोलन के एक साल बाद अमेरिका के शोसलिस्ट पार्टी ने पहले नेशनल विमन जे के खोशना की थी और बाद में साल 1911 में डेन मार्क स्विजल लेंड ऑस्टेलिया जर्मनी में पहला अंतरास्ट ये महिला दिवस सेलिब्रेट किया गया था इसके बाद 8 मार्च 1975 को सयुक्त रास्ट ने महिला दिवस को आधिकारिक तोर पर मानेता दी और इसके बाद से हर साल इस दिन को एक स्पेशल थीम के साथ मनाना शुरू किया गया चलिए बाद करते हैं महिला दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है दरसल महिला दिवस को मनाने का खास मकसद समाज में महिलाओं को बराबरी का हक दिलाना है और साथ ही इसका उदेश्य हर एक महिला को उनका हक दिलाना भी है साथ ही किसी भी छेत्र में महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाओं को रोकने के मकसद से भी इस दिवस को मनाया जाता है और इस दिन महिलाओं के अधिकारों की तरफ लोगों का ध्यान आकर्षित करने और उन्हें जागरुक करने के मकसद से कई कारेकरम और कैम्पेन भी आयूजित किये जाते हैं चलिए चलते चलते महिला दिवस 2023 की थीम के बारे में भी बात करते चलते हैं युनाइटेड नेशन की तरफ से जब 8 मार्च को महिला दिवस मनाने की शुरुवात की गई थी तो इसे एक खास थीम के साथ मनाया गया था जब पहली बार अंतराश्च्य महिला दिवस मनाया गया तो इसकी थीम celebrating the post planning for the future रखी गई थी तो आप सब भी महिलाओं का सम्मान करें किसी भी महिला को अपने से कम ना समझें क्यूंकि मा है वो बेटी वो बहन है वो तो कभी पतनी है वो और जीवन के हर सुख दुख में शामिल है वो शक्ति है वो फ्रेणा है वो नमन है उन सब नारियों को जीवन के हर मोर पर जो हमारा हमेशा साथ देती है झाल